बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे मुस्लिम स्टाइल कढ़ी गोश्त। कढ़ी तो आपने कई बार खाई होगी, लेकिन मेरे बताए हुए तरीके से बनाओगे तो घर के सभी लोगों को बहुत पसंद आएगी। इसे आप चावल के साथ, रोटी के साथ या फिर खिचड़ी के साथ भी खा सकते हो। तो चलिए ये मज़ेदार सी रेसिपी देख लेते हैं। मटन कढ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ी का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाले में लिया है हमने 4 हरी मिर्च। ये बहुत ही फीकी वाली हरी मिर्च है, आप मिर्च को अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हो। थोड़ा सा हमने हरा धनिया लिया है और 10 से 12 फ्रेश कड़ी पत्ता लिया है। 1 चम्मच भर के हमने ज़ीरा लिया है और 8 से 10 हमने लहसुन की कलियां ली है। थोड़ा पानी डालकर इसका हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। मिर्ची को हम तोड़कर डाल देंगे। कड़ी पत्ते को जब इस तरह से हम पीस कर डालते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देंगे। 2 से 3 चम्मच पानी डाला है मैंने और इसका एकदम बारीक हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए मैंने पेस्ट तैयार कर लिया है। अब एक बड़ा सा बर्तन ले लिया, इसमें डाल देंगे इस पेस्ट को। थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे ताकि सारा पेस्ट निकल जाए इसमें से। कढ़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने देखिए 400 ग्राम दही लिया है। ये दही बहुत ज्यादा खट्टा भी नहीं है। अब एक बड़ा मिक्सर का जार ले लिया है मैंने और उसमें हम दही डाल देंगे। यहाँ पर मैंने एक कटोरी भर के चने का आटा यानी बेसन को छान कर लिया है। ये 80 ग्राम बेसन है, तो आप जितना दही लोगे उस हिसाब से आपने बेसन को ऐड कर देना इसमें। 1 चम्मच भर के मैंने हल्दी पाउडर लिया है और 1 चम्मच नमक लिया है। तो नमक को हम मटन में भी डालेंगे, तो आपने नमक को देखकर डालना है। दही और बेसन को मैं मिक्सर में पीस लूंगी, तो आपके पास हैंड ब्लेंडर हो तो उससे भी आप पीस सकते हो या फिर दाल घोटा हो तो उससे भी आप बेसन और दही को घोट सकते हो। दही और बेसन को मैंने अच्छी तरह से पीस लिया है। अब जो हमने मसाला तैयार किया है उसमें डाल देंगे हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसमें हम 3 गिलास पानी ऐड कर देंगे। 3 गिलास पानी ऐड कर दिया है मैंने। कढ़ी की थिकनेस देखकर हम इसमें बाद में पानी ऐड करेंगे। चलिए तो इसकी कढ़ी बना लेते हैं। कढ़ी बनाने के लिए गैस पर मैंने एक बड़ी सी पतीली रख दी है ताकि जब कढ़ी बने तो अच्छी तरह से उबलने में इसे आसानी हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
थोड़ा सा इसमें पानी डाल देती हूँ मैं, आधा गिलास पानी डाल दिया है मैंने। और गैस की फ्लेम तेज कर देंगे और तेज आंच पर इसे चलाते हुए हमें 8 से 10 मिनट तक कढ़ी में अच्छी तरह से उबाल आए वहां तक हमें इसे पका लेना है। तो यहाँ पर हम लगातार इस तरह से तेज आंच पर चम्मच को चलाते हुए कढ़ी में अच्छी तरह से 2-3 उबाल लाना है। तो इस टाइम पर आप चेक कर सकते हो कि दही आपकी कितनी खट्टी है, तो उस हिसाब से आपको कढ़ी खट्टी पसंद हो या जैसी भी पसंद हो उस हिसाब से आप इसमें पानी को एडजस्ट कर सकते हो। तो ये देखिए 2 से 3 बार कढ़ी में अच्छी तरह से उबाल आ चुका है। अभी इसे मैं साइड के गैस पर धीमी आंच पर 15 से 20 मिनट के लिए रख दूंगी, क्योंकि जितनी देर कढ़ी में हमारे उबाल आएगा, जितनी देर हमारी कढ़ी पकेगी, उतना ही टेस्ट अच्छा आता है इसमें। तो इसे मैं साइड के गैस पर 15 से 20 मिनट के लिए धीमी आंच पर रख देती हूँ। और यहाँ पर हम जो कढ़ी में मटन का मसाला डालने वाले हैं तो वो तैयार कर लेते हैं। मटन का मसाला तैयार करने के लिए देखिए मैंने एक गैस पर कुकर रख दिया है, उसमें डालेंगे हम 3 चम्मच तेल। यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है हमें। कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे इसमें, तो एक दालचीनी का टुकड़ा डालूंगी मैं, 4 हमने लौंग लिए ये डाल देंगे, और 8 से 10 हमने काली मिर्च लिए ये भी डाल देंगे। थोड़ा सा तेल में से फ्राई होने देंगे। अब देखिए एक मीडियम साइज की प्याज ली थी हमने, जिसे स्लाइस में कट कर लिया है, ये डाल देंगे। प्याज को अच्छी तरह से हमें फ्राई कर लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साइड के गैस पे हमने कढ़ी को भी रखा है, तो उसे भी चेक करते रहना है हमें, और बीच बीच में चम्मच कढ़ी में भी चलाते रहना है ताकि नीचे से कढ़ी जले नहीं। प्याज गोल्डन हो गई है। अब इसमें हम 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे। एक टमाटर लिया है मीडियम साइज का, उसे काट लिया है, ये भी डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। 300 ग्राम हमने मटन लिया है, ये ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैं मटन वाली कढ़ी बना रही हूँ, आप चाहे तो चिकन में भी बना सकते हो।
थोड़ी देर अदरक लहसुन में भून लेंगे इसे हम 1 मिनट के लिए। 1 चम्मच भर के हम लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, 1 चम्मच भर के धनिया पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक डालेंगे हम स्वाद के मुताबिक। कढ़ी में भी हमने नमक डाला है तो नमक को आपको देखकर डालना है। गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे ताकि मसाले जले नहीं। मटन का मसाला तैयार हो रहा है, वहां तक हमारी कढ़ी भी अच्छी तरह से 15 से 20 मिनट में उबल जाएगी। अब इसमें हम 1 गिलास पानी ऐड कर देंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि मटन में से भी पानी निकलता है। हमने जो टमाटर और प्याज डाली है उसमें से भी पानी निकलता है। तो 1 गिलास पानी डाल दिया है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और कुकर का ढक्कन बंद करके 7 से 8 कुकर की सीटियां लगा लेंगे। जहां तक हमारा गोश्त अच्छी तरह से गल जाता है वहां तक हम मीडियम फ्लेम पर 7 से 8 कुकर की सीटियां ले लेंगे। तो देखिए कुकर की 8 से 10 सीटियां हो गई है। हम मटन को चेक कर लेते हैं। मटन को मैं चेक कर लेती हूँ कि गला है कि नहीं। तो देखिए ये गोश्त हमारा गल चुका है। अब इसमें थोड़ा सा पानी है तो उसे हमें अच्छी तरह से सुखा लेना है। तो मैं गैस चालू कर देती हूँ। अगर आपका गोश्त अच्छी तरह से नहीं गला हो तो आप इसमें 2 से 3 सीटियां और बढ़ाकर गोश्त को पूरी तरह से गलने तक पका सकते हो। और अगर इसमें पानी हो तो आपको उसे गैस चालू करके सुखा लेना है। तो ये देखिए हमारा अच्छी तरह से गोश्त पक भी चुका है और मसाला सूख भी चुका है। अब इस गैस पर मैं कढ़ी की पतीली रख देती हूँ। तो देखिए गोश्त जब तक हमारा पक रहा था वहां तक मैंने 15 से 20 मिनट तक कढ़ी को धीमी आंच पर चलाते हुए पका लिया है। और आप देख सकते हो कि हमने जितनी कढ़ी ली थी तो 15 से 20 मिनट तक पकते पकते ये आधी हो चुकी है और अच्छी तरह से गाढ़ी भी हो गई है। तो ये जितनी देर तक पकेगी उतना ही अच्छा टेस्ट कढ़ी में आता है। तो अब हमने जो गोश्त पका कर रखा है मसाले वाला वो इसमें ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए थोड़ा सा गोश्त का मसाला मैंने बचा लिया है क्योंकि हम जब सर्व करेंगे उस टाइम पर ऊपर से थोड़ा सा मसाला डालेंगे। आपने पूरा गोश्त का मसाला इस कढ़ी में डाल देना। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और फिर से इसे हम 4 से 5 मिनट तक और पका लेंगे ताकि पूरे गोश्त के मसाले का फ्लेवर हमारी कढ़ी में अच्छी तरह से आ जाए। तो यहाँ पर मुझे कढ़ी थोड़ी गाढ़ी लग रही है तो मैं इसमें थोड़ा पानी डालूंगी। तो आपने अपने थिकनेस के हिसाब से कढ़ी की उस हिसाब से पानी डाल देना। तो 1 गिलास पानी डाल दिया है मैंने। कढ़ी को मैंने 5 मिनट के लिए साइड के गैस पे पकने के लिए रख दिया है। और देखिए एक पैन में मैंने 2 चम्मच तेल डाला है, उसमें डालेंगे हम 1 चम्मच भर के ज़ीरा। इसका हम तड़का करेंगे कढ़ी के ऊपर। गैस की फ्लेम धीमी कर देंगे। 4 सूखी लाल मिर्च ली है मैंने और एक मीडियम साइज की प्याज को बारीक काट लिया, ये भी डाल देंगे। अच्छी तरह से हमें प्याज को फ्राई कर लेना है। तो लगातार इस तरह से चलाते हुए प्याज को हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए प्याज हमारी अच्छी तरह से गोल्डन हो गई है। मैं गैस बंद कर देती हूँ और कढ़ी में ये तड़का डाल देंगे हम और ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। तो देखिए गर्मा गर्म मुस्लिम स्टाइल मटन करी हमारी बनके तैयार है। इसे हम सर्व कर लेते हैं।